Hello friends, welcome my YouTube channel followstudy. Friends, आज के इस वीडियो में हम टॉपिक लिए हैं wartman me kon kya hai और ये नवंबर मंथ तक पूरा अपडेटेड है। देखिए फ्रेंड्स, आने वाले एग्जामों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और देखिए अभी हाल ही में एसएससी जीडी का एग्जाम होने वाला है और आगे ग्रुप डी का एग्जाम या फिर आने वाले अन्य एग्जामों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नियुक्तियाँ एक, एक से दो नंबर आपको एग्जाम में देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। टॉप थर्टी क्वेश्चन है और ये पार्ट वन है। इसके अलावा पार्ट टू और पार्ट थ्री भी जल्दी आपको देखने को मिलेगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को एंड तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगले वीडियो का अपडेट पाने के लिए। टॉप थर्टी क्वेश्चन है और इसके साथ कुछ एडिशनल जानकारियाँ भी हैं, तो सब कुछ हम साथ साथ डिस्कस करते चलेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने किसे टीम इंडिया के नए मुख्य कोच नियुक्त किया है? तो बीसीसीआई ने किसे टीम इंडिया के नए मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया है? ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा राहुल द्रविड़। इसके अलावा अगर हम बात कर लेते हैं बीसीसीआई के बारे में तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है बीसीसीआई। तो बीसीसीआई की यहाँ पे बात हुई है, भारत में क्रिकेट मैच बीसीसीआई रेगुलेट करता है, ये आपको याद रखना है। और इसका पूरा नाम है, फुल नेम भी पूछ लिया जाता है, कई बार पूछा भी गया है। तो board of control for cricket in India इसका पूरा नाम है। इसे हिंदी में भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड कहा जाता है। इसकी स्थापना यानी बीसीसीआई की स्थापना 1928 में हुई थी और इसके वर्तमान अध्यक्ष सौरव गांगुली हैं और इसके वर्तमान सचिव हैं जय शाह, जो कि अमित शाह, जो कि वर्तमान समय में गृह मंत्री हैं, उनके बेटे हैं जय शाह। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, फिक्की के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो यानी एफ आई सी आई आई के नए महानिदेशक कौन बने हैं, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा अरुण चावला। अब देखिए बात हुई है यहाँ पे फिक्की की, तो फिक्की से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम डिस्कस कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिक्की भारत का सबसे बड़ा और सबसे पुराना व्यापारिक संगठन है। इसका पूरा नाम है, फुल नेम है federation of India chambers of commerce and industry, इसका पूरा नाम है। इसे हिंदी में भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ कहा जाता है। इसकी स्थापना 1927 में हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। और इसके अध्यक्ष की अगर हम बात करें तो इसका अध्यक्ष है वर्तमान समय में उदय शंकर। वर्तमान समय में महानिदेशक कौन है? अरुण चावला, अभी मैंने आपको बताया। और इसके संस्थापक कौन है? तो घनश्याम दास बिरला और पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास, नीचे आपको देखने को मिल रहा होगा। ये सभी बातें इंपॉर्टेंट है फिक्की से संबंधित, ये आपको याद रखनी है। खासतौर से आपको नई दिल्ली 1927 इसका पूरा नाम और अध्यक्ष ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो जरूर से वीडियो को लाइक करें और वीडियो के एंड में इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और देखिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने दे, दे रखा है, तो वहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको पीडीएफ और क्विजेस देखने को मिल जाएंगे, तो आप जरूर से वहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग यानी एन के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? यानी कि ये पहले भी अध्यक्ष है और इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। तो कौन बने हैं? प्रियंक कानूनगो। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक बार फिर से क्वेश्चन बता देता हूँ। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग एनसीपीसीआर के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? प्रियंक कानूनगो। और इससे संबंधित हम आगे डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत पे के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भारत पे के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? रजनीश कुमार। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड यानी E E C S L E E S L के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ कौन बने हैं? तो कौन बने हैं? अरुण कुमार मिश्रा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए सलाहकार कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एडवाइजर कौन बने हैं अभी वर्तमान समय में? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए सलाहकार कौन बने हैं? कौन बने हैं? ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा अमित खरे। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए सलाहकार यानी एडवाइजर कौन बने हैं? अमित खरे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जामों के लिए, याद रखिएगा अमित खरे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय भारोत्तोलन महासंघ यानी कि president of Indian weight lifting federation के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो कौन बने हैं? Option A Sahdev Yadav. President of Indian weight lifting federation के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? Sahdev Yadav. Okay, important point है, यहाँ पे कुछ डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने आपको बताया अध्यक्ष कौन है, तो सहदेव यादव। देखिए भारतीय भारतीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष है सहदेव यादव और इनका कार्यकाल कब से कब तक है? 2021 से 2025 तक इनका कार्यकाल है। और बात पूछा जाए आपसे कि इसके महासचिव कौन है? आनंद गौड़। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुष निदेशालय के पहले महानिदेशक कौन बने हैं? तो आयुष निदेशालय के पहले महानिदेशक कौन बने हैं? कौन बने हैं? E R Sheikh. Option B correct answer. तो आयुष निदेशालय के पहले महानिदेशक कौन बने हैं? E R Sheikh. Next question, भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो इंडियन एयरफोर्स के नए प्रमुख कौन बने हैं? विवेक राम चौधरी। और देखिए यहाँ पे ऑप्शन में आपको एग्जामों में शॉर्ट नेम भी देखने को मिल जाता है, तो वी आर चौधरी भी आपको देखने को मिल जाए तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। और वैसे आपको पूरा नाम भी याद रखना है, विवेक राम चौधरी भारतीय वायुसेना यानी इंडियन एयरफोर्स के नए प्रमुख बने हैं। ओके, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है भारतीय वायुसेना से संबंधित, हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। भारतीय वायुसेना यानी कि उप उप प्रमुख कौन है वर्तमान समय में भारतीय वायुसेना के? तो संदीप सिंह है। भारतीय वायुसेना का यहाँ पे पूरा नाम क्या है इंग्लिश में? इंडियन एयरफोर्स, ये आपको याद रखना है। वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है?
वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। और हम बात करें कब से मनाना ये शुरू हुआ, तो 8 अक्टूबर 1932 से ये शुरू हुआ था और प्रत्येक वर्ष यहाँ पे स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932 से और इसी के उपलक्ष्य में 8 अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स डे मनाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वायुसेना प्रमुख कौन है? Air chief marshal Vivek Ram Chaudhari. और देखिए यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट बात आपको याद रखनी है, क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि एयर चीफ मार्शल किसके लिए यूज किया जाता है या, या किसके लिए उपयोग किया जाता है। आपको नौसेना, थल सेना, वायुसेना ऑप्शन में देगा। तो देखिए वायुसेना के लिए, वायुसेना प्रमुख के लिए एयर चीफ मार्शल का उपयोग किया जाता है। तो air chief marshal Vivek Ram Chaudhari वायुसेना के प्रमुख है अभी वर्तमान समय में। और इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली। तो ये सभी इंपॉर्टेंट बातें हैं आपको याद रखनी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स सीमा सुरक्षा बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा पंकज कुमार मित्तल। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं बीएसएफ के बारे में। बीएसएफ का पूरा नाम है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, अभी मैंने आपको बताया। इसको हिंदी में सीमा सुरक्षा बल कहा जाता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 दिसंबर 1965 को। इसका मोटो क्या है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार मोटो भी पूछ लिया जाता है। तो मोटो जीवन पर्यंत कर्तव्य, इसका मोटो है बीएसएफ का जीवन पर्यंत कर्तव्य। ओके, इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल यानी आईटीबीपी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो कौन बने हैं यहाँ पे? ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा संजय अरोड़ा। तो भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस सुरक्षा बल यानी आईटीबीपी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? संजय अरोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं आईटीबीपी के बारे में। तो देखिए आईटीबीपी का पूरा नाम हो जाएगा इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस, जिसे आप इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस भी कहते हैं। और देखिए यहाँ पे हिंदी में क्या नाम है? भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल। ओके, स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय आईटीबीपी का कहाँ है? नई दिल्ली में है। डायरेक्टर जनरल कौन है वर्तमान समय में? संजय अरोड़ा। मोटो क्या है ये भी आपको याद रखना है, आईटीबीपी का भी मोटो शौर्य दृढ़ता कर्मनिष्ठा। ओके, मोटो क्या है? शौर्य दृढ़ता कर्मनिष्ठा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? कौन बने हैं? कुलदीप सिंह। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? कुलदीप सिंह। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है सीआरपीएफ के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। सीआरपीएफ को हिंदी में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल कहा जाता है और इसका इंग्लिश में पूरा नाम अगर आपसे पूछा जाए तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स कहा जाता है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना कब हुई थी? 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। महानिदेशक कौन है? कुलदीप सिंह है वर्तमान समय में। महानिरीक्षक कौन है? पी एस रानीपसे।
मोटो क्या है ये भी आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोटो है सेवा और निष्ठा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है? तो किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है? यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, जोया अग्रवाल को। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भारतीय, किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया है? जोया अग्रवाल को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग एनसीडब्ल्यू के अध्यक्ष कौन बनी है? तो राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन बनी है, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, रेखा शर्मा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राखी राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन बनी है? रेखा शर्मा। फ्रेंड्स, मैंने वही क्वेश्चंस लिए हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जो कि मोस्ट सेलेक्टेड क्वेश्चन है। वीडियो पसंद आ रही है तो जरूर से वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो के एंड में शेयर करिएगा और चैनल को अभी जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगली वीडियो का अपडेट पाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, नेशनल कैडेट कोर यानी एनसीसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं नेशनल कैडेट कोर के? तो कौन बने हैं? Gurbir Pal Singh. Option D correct answer हो जाएगा। कौन बने हैं एनसीसी के नए महानिदेशक? Gurbir Pal Singh, option D. Okay, next question, Bharat के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है पिछले एग्जामों में और आगे भी पूछा जाएगा, क्योंकि ये भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस सीडीएस बने हैं। तो कौन बने हैं? General Bipin Rawat. Option D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई के अध्यक्ष कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? कौन बने हैं? Aveek Sarkar. Option C correct answer. Okay, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है पीटीआई के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यहाँ पे पूरा नाम हो जाएगा। स्थापना कब हुई थी? 27 अगस्त 1947 को। मुख्यालय कहाँ है पीटीआई का? नई दिल्ली में। अध्यक्ष कहाँ, अध्यक्ष कौन है? अवीक सरकार। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नागरिक उड्डयन मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? तो नागरिक उड्डयन मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? Rajiv Bansal. Option A correct answer हो जाएगा। और देखिए राजीव बंसल वर्तमान समय में एयर इंडिया के प्रबंध निदेशक भी हैं, ये आपको याद रखना है। तो नागरिक उड्डयन मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? राजीव बंसल, और ये वर्तमान समय में एयर इंडिया के प्रबंध निदेशक भी हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सरदार इकबाल सिंह लालपुरा। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सरदार इकबाल सिंह लालपुरा। वहीं अगर हम बात करें कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के मंत्री कौन हैं, तो वो हैं मुख्तार अब्बास नकवी। ये भी आपको याद रखना है। दोनों क्वेश्चन आपको डाउट नहीं रखना है, अभी आपको सभी डाउट दूर कर लेना है, क्योंकि एग्जाम में कोई भी डाउट न रहे। तो देखिए राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सरदार इकबाल सिंह लालपुरा। और अल्पसंख्यक आयोग के मंत्री पूछा जाए तो देखिए मुख्तार अब्बास नकवी। दोनों ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। ओके, Next question, staff TV partnership board के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो स्टाफ टीवी पार्टनरशिप बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? Mansukh Mandaviya. Option A correct answer हो जाएगा। और देखिए ये वर्तमान समय में स्वास्थ्य मंत्री भी हैं मनसुख मांडविया। ओके, तो स्टाफ टीवी पार्टनरशिप बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? मनसुख मांडविया, जो कि वर्तमान समय में स्वास्थ्य मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहकारिता मंत्रालय के सचिव, संयुक्त सचिव कौन बने हैं? तो सहकारिता मंत्रालय के संयुक्त सचिव कौन बने हैं? अभय कुमार, ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अभी हाल ही में ये नवीनतम मंत्रालय है सहकारिता मंत्रालय, और इसका अतिरिक्त प्रभार किसको दिया गया है? अमित शाह को दिया गया है। अमित शाह जो कि वर्तमान में गृह मंत्री हैं और उन्हीं को सहकारिता मंत्रालय का मंत्री बनाया गया है। जबकि इस क्वेश्चन में सहकारिता मंत्रालय के सचिव की बात की गई है, संयुक्त सचिव, तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा अभय कुमार। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि सहकारिता मंत्रालय के मंत्री कौन है, तो देखिए अमित शाह है, जो कि वर्तमान समय में गृह मंत्री भी हैं, गृह मंत्रालय भी उन्हीं के पास है और सहकारिता मंत्रालय भी उनको अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। तो संयुक्त सचिव हैं अभय कुमार, सहकारिता मंत्री हैं Amit Shah. Okay, next question, Bharat के लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए कौन बने हैं? तो कौन बने हैं? Option C Deepak Das. Most important है, भारत के लेखा महानियंत्रक सीजीए कौन बने हैं? दीपक दास। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है सीजीए के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सीजीए का पूरा नाम है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो सीजीए जो कि कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स इसका पूरा नाम है। और देखिए दीपक, दीपक दास जो कि भारत के ये पच्चीसवें सीजीए हैं, ये आपको याद रखना है। सीजीए जो बने हैं कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट लेखा महानियंत्रक, ये पच्चीसवें नंबर के हैं। इनसे पहले कौन थे, यानी कि चौबीसवें नंबर पे कौन थे? सोमा राय वर्मन। ओके, तो ये आपको याद रखना है, एग्जामों में पिछले क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं। तो चौबीसवें कौन बने, कौन थे? सोमा राय वर्मन। और वर्तमान में नवीनतम जो कि पच्चीसवें हैं भारत के दीपक दास। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का, लोकसभा अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का नाम क्या है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो क्या नाम है? Om Birla. Option D correct answer हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? तो ओम बिरला यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option D. Next question, Lok Sabha का नया महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो लोकसभा का नया महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? उत्पल कुमार सिंह। देखिए पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि लोकसभा का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया, नियुक्त किया गया है, तो वो थे ओम बिरला। और यहाँ पे मैंने पूछा है कि लोकसभा का नया सचिव, महासचिव किसे नियुक्त किया है? उत्पल कुमार सिंह।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? तो राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? पी पी के रामाचार्यालु। राज्य राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? पी पी के रामाचार्यालु। और अभी मैंने आपको बताया कि लोकसभा के नए महासचिव कौन बने थे, तो वो उत्पल कुमार सिंह। दोनों ही इंपॉर्टेंट है। लोकसभा के महासचिव उत्पल कुमार सिंह, राज्यसभा के महासचिव पी पी के रामाचार्यालु, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा के उपसभापति कौन नियुक्त हुए हैं? देखिए राज्य राज्यसभा का जो सभापति होता है वो उपराष्ट्रपति ही होता है। तो वर्तमान समय में राष्ट्र राज्यसभा के सभापति तो वेंकैया नायडू है जो कि उपराष्ट्रपति हैं, लेकिन यहाँ पे बात की गई है राज्यसभा के उपसभापति के बारे में। तो उपसभापति वर्तमान समय में कौन है? Harivansh Narayan Singh. Option B correct answer हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में राज्यसभा के विपक्ष के नेता कौन है? तो वर्तमान समय में विपक्ष के नेता कौन है राज्यसभा का यहाँ पे पूछा गया है, तो Mallikarjun Kharge, option B correct answer. Next question, Rajya Sabha में सदन के नेता कौन नियुक्त हुए हैं? तो राज्यसभा में सदन के नेता कौन नियुक्त हुए हैं? Option C Piyush Goyal. Rajya Sabha में सदन के नेता कौन नियुक्त हुए? पीयूष गोयल। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय महिला राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के नए कोच कौन बने हैं? तो भारतीय महिला राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के नए कोच कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Thomas Dennerby, option A correct answer. Next question, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बने हैं? Nasir Kamal, option A correct answer. Next question, bed bank के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? तो बेड बैंक के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, पदम कुमार माधवन। तो बेड बैंक के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? पदम कुमार माधवन, और ये पहले अध्यक्ष है इसलिए ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो बेड बैंक के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? पदम कुमार माधवन। तो फ्रेंड्स सभी के सभी क्वेश्चंस पूरे हो गए। आज का हमारा इस video question of the day है, इसका आंसर आपको हमें कमेंट में देना है। राज्यसभा का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 79, अनुच्छेद 80, 81 या फिर 155। तो चारों ऑप्शन में कोई भी एक करेक्ट आंसर है, इसका आंसर आपको हमें कमेंट में देना है। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर से वीडियो को लाइक करें। फ्रेंड वीडियो पसंद आए तो जरूर से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगली वीडियो का अपडेट पाने के लिए। ओके।